आज हम बनाएंगे बिल्कुल टेस्टी और ऑथेंटिक rajma chawal। Rajma chawal से ज़्यादा हेवनली फूड और क्या हो सकता है। तो आज हम बिल्कुल सिंपल और इजी सी रेसिपी से राजमा बनाएंगे, लेकिन इसका टेस्ट बिल्कुल dhaba style rajma जैसा ही होगा। तो रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने लिया है दो कप राजमा, जिसको लगभग सात से आठ घंटे हमने अच्छे से भिगो लिया है। इसको बीच में से दबा के देखेंगे, अगर ये दो पार्ट में टूट रहा है इसका मतलब भीग गया है। राजमा को भीगने में अच्छा खासा टाइम लगता है, इसलिए आपको इसको पूरी रात या फिर आठ से नौ घंटे भिगा के रखना है। अब हम इसको एक प्रेशर कुकर में डाल के इसकी चार से पाँच विसल आने तक इसको पका लेंगे। तो हमने इसको एक बार अच्छे से वॉश कर लिया था भिगाने के बाद। अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी और एक चम्मच नमक, और अब कुकर को बंद करके चार से पाँच विसल आने तक हम पका लेंगे। अब हम राजमा का मसाला बनाएंगे। उसके लिए एक कढ़ाई में डालेंगे एक कप तेल और तेल में डाल देंगे लगभग चार से पाँच रफली चॉप्ड प्याज। प्याज को हमें बाद में पीसना है, इसलिए हमने प्याज को बहुत रफली चॉप किया है। प्याज को बिल्कुल हाई फ्लेम पे हमें तब तक पकाना है जब तक ये लाइट गोल्डन नहीं हो जाते। आप चाहे तो प्याज को पहले भी पीस सकते हैं, लेकिन ऐसे पीसने से इनका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। तो हमारे प्याज लाइट गोल्डन हो गए हैं। अब हम इनको एक चलने में निकाल के अच्छे से दबा लेंगे ताकि इसका जो एक्सेस OIL है वो निकल जाए। और अब हम इसको पीस लेंगे। बचे हुए OIL में हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, चार से पाँच लौंग, दो बड़े दालचीनी के टुकड़े, और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, जिसको हमने बहुत बारीक चॉप कर लिया है। इन सब मसालों को हल्का सा ब्राउन होने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। लगभग चार से पाँच टमाटर को हमने अच्छे से पीस लिया है मिक्सी में। इसके ऊपर डालेंगे एक चम्मच नमक और टमाटर में सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमें इस ग्रेवी को तब तक पकाना है जब तक ये वापस अपना सारा OIL रिलीज़ नहीं कर देती। इसमें हम जो हमने प्याज का पेस्ट बनाया था वो भी डाल देंगे। और अब इसको गैस की फ्लेम को मीडियम करके लगभग दस मिनट तक हम पकने देंगे। ग्रेवी को जितना पकाएंगे राजमा का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा, इसलिए हमें इसको मीडियम फ्लेम पे लगभग दस मिनट तो पकाना ही है। इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हमारी ग्रेवी को पकते हुए लगभग दस मिनट हो गए हैं। इसने अपना सारा OIL छोड़ दिया और बहुत अच्छी शाइन आ गई है इसमें। अब हम इसमें हमारे उबले हुए राजमा को डाल देंगे। राजमा को जितना भी एक्स्ट्रा WATER है वो भी हम इसमें ही डाल देंगे।
और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। राजमा डालने के बाद भी हमें इसको लगभग 10 से 20 मिनट तक एकदम मीडियम फ्लेम पे पकाना है ताकि राजमा में सारे फ्लेवर अच्छे से आ जाए और वो अच्छे से कुक भी हो जाए। तो राजमा को हमने लगभग 20 मिनट तक एकदम लो फ्लेम पे पका लिया है। ये बहुत अच्छे से कुक हो गया है। अब हमें चम्मच से थोड़ा सा राजमा को ऐसे मैश करना है। मैश करने से क्या होगा कि इसकी ग्रेवी थोड़ी और रिच हो जाएगी और थोड़ी और थिक हो जाएगी। अगर आपको लग रहा है ये ज़्यादा थिक है तो आप इसमें थोड़ा पानी डाल सकते हैं, लेकिन आपको पानी को बिल्कुल गर्म करके डालना है। ठंडा पानी डालने से टेस्ट ख़राब हो जाता है। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी कसूरी मेथी और बारीक कटा हरा धनिया। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये सारे मसाले बिल्कुल एंड में डालने हैं। जब आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल ऑफ़ करने वाले हो तब एंड में ये डालना है। तो बस अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। हमारा बिल्कुल सिंपल सा लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी राजमा बिल्कुल तैयार है। आप इसको पराठे या चावल के साथ आराम से खा सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।